हो आप सभी का हर्याना के मौसम समालचार की ताजा बॉलेटर में मौसम विभाग चैलिकर्ड की ओर से देर साम ताजम मौसम बॉलेटर ने जारी क्या है तो हर्याना में गरचमक के साथ में धूल भरी आँधी चलने वाली है यह बड़ी अपडेट है तो प्रदेश में एक कम मौसम में बतलाओ देखने को मिलेगा आई है बड़ी अपडेट जानेंगे हर्याना के मौसम का हाल मौसम की ताज़ जानकारी अगर आप रोज हर्याना की मौसम अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें शुरू करते हैं विडियो को जैसा कि बता दे कि हर्याना में पांच दुनों का वर्सा पुरुनमान ज़री किया है ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है तो यहाँ पर देख पा रहे हैं मौसम भाग ने धूल भरी आंधी तेज हवाएं चलने की संभावना जताई है तो आज में हर्याना की उत्तरी और पस्रिम वद्दच्छेंट पस्रिम हर्याना में यहाँ पर गरचमक के साथ में तेज हवाएं चलने वाली है यह बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है यहाँ पर देख पा रहे हैं तो यहाँ पर गरचमक हो सकती है साथ में देख पा रहे हैं पंच उकला अंबाला यमन तो प्रदेश में आज और कल धूल भरी आधी के साथ यहां पर तेज हवाइश चलने वाली हैं तो बड़ी अपडेट निखल करा रही है जहां पर बता दे कि आज हरयाना के उत्री जिलों को छोड़करके यहां पर सभी जलों में धूल भरी आधी और तेज गस से हवाय यानि कि 30-40 कुमिर्ट प्रद गंटे के रखतार से रवाएं चलने वाली हैं तो इसके बाद हर्याना में 14 मई को यहाँ पर हर्याना के दच्छिड पूर्वहर्याना जबकि पस्षिम दच्छिड पस्षिम हर्याना में यहाँ पर बातलवाई देखने को मिलेगी और धूल भरी आध तापमान में दो डिगरी तक बढ़तरी होगी फिलहाल अभी जो तापमान है वो 45 एक डिगरी सेलसिस तापमान तर्ज किया गया है को रुक्षेतर जले का प्रदेश में एक और पस्वेश्व सक्रे होगा कमजोर पस्वेश्व जिससे बादलवाई बनी रहेगी जिससे हर्या प्रदेश्व जिलो में 15 एको मौसम सुस्क रहेगा सूला तारीक को यहां पर है रियान की पस्मी और दश्वेश्वेश्व में इसका असर होगा जबकि 17 मैं को सिर्फ उत्री जिलो को छोड़कर कि सेज जिलो में धूलबरी आंदी गरद चमक के साथ यह मौसम में फिलाल ताफ़ान 55 डिगरी है दो डिगरी की बढ़ोतरी होगी यह बड़ी अपडेट है इसके बाद ज्यादा कुछ हरियाना में वारिस नहीं होगी धूलबरी आंदी चलने की भी समाव रहा है